Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about top pharma companies in Gajraula, Amroha, U.P. आज हम लोग अपने इस टॉपिक पे बात करेंगे, बट अपने इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि फिजिक्स वाला इंडिया का ऑनलाइन नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग बहुत सारे बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं iit jam और csir net exam के लिए। जैसे iit jam के लिए साकार बैच और csir net के लिए शुद्ध बैच। सब्सक्रिप्शन की जो कॉस्ट है वो है दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और फ्रेंड्स आप लोग जो हैं सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, इसके लिए लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। वहाँ पे अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं जो है सी बी थ्री हंड्रेड, तो आप लोगों को थ्री हंड्रेड का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। फ्रेंड्स ये जो Gajraula Amroha है ये एक डेवलपिंग इंडस्ट्रियल एरिया है और ये एक स्मॉल सा इंडस्ट्रियल एरिया है जो Amroha डिस्ट्रिक्ट U.P में पड़ता है। और यहाँ का जो पिन कोड है Amroha का वो है two four four two two one. और फ्रेंड्स जो Gajraula का जो एक इंडस्ट्रियल एरिया है Amroha डिस्ट्रिक्ट में जो आता है Gajraula, वहाँ का जो पिन कोड है वो है two four four two three five. और फ्रेंड्स दिल्ली से लेके Amroha की जो डिस्टेंस है वो है वन सिक्सटी सिक्स किलोमीटर, जिसको आप लोग थ्री आवर में कंप्लीट कर सकते हैं। और Amroha डिस्ट्रिक्ट से लेके Gajraula इंडस्ट्रियल एरिया का जो डिस्टेंस है वो है ट्वेंटी सेवन किलोमीटर्स, जिसको आप लोग थर्टी फाइव मिनट्स में कवर कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे freshers के लिए बहुत सारी जॉब्स मिलने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा या मैं freshers को ये यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि इस इंडस्ट्रियल एरिया में जो है ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी फार्मा कंपनीज हैं, जिसमें सबसे अच्छी जो फार्मा कंपनी है वो है जुबिलेंट फार्मा। और ये इंडिया की एक रेपुटेटेड फार्मा कंपनी है। इसके इंडिया में और वर्ल्ड वाइड बहुत सारे प्लांट्स हैं। और फ्रेंड्स ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है जो यहाँ पे तेवा एपीआई है, टीवा एपीआई इंडिया लिमिटेड, ये एक बहुत अच्छी फार्मा कंपनी है। ये भी ये ये भी इसका भी यहाँ पे प्लांट है और इसकी यहाँ पे दो यूनिट है, लाइक जैसे कि तेवा एपीआई इंडिया लिमिटेड और तेवा फार्मास्यूटिकल्स। तो फ्रेंड्स आप लोगों को ये पता होना यहाँ पे ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट फार्मा कंपनी है वो है वाटसन फार्मा। तो फ्रेंड्स आप लोग जो हैं इन कंपनीज़ में ट्राई कर सकते हैं एज अ फ्रेशर कैंडिडेट और as a experience holder candidate. और U.P में जो है सरकार बहुत सारे उद्योगों को सपोर्ट कर रही है, बहुत सारे इंडस्ट्रियल जो एरियाज़ हैं उनको सपोर्ट कर रही है, या बहुत सारे इंडस्ट्रियल जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको सपोर्ट कर रही हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग जो हैं यहाँ पे जॉब के लिए ज़रूर ट्राई करें और आने वाले टाइम में भी जो है यहाँ की जॉब पे जॉब की जो यहाँ की अपॉर्चुनिटीज़ हैं सॉरी वो बढ़ेंगी। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे ज़रूर ट्राई करें। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.